Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। ओह, मम्मी का चश्मा फिर से गुम हो गया। Nimu और Mirchi उसे ढूंढ रहे हैं। चलिए देखते हैं कि चश्मा ढूंढते हुए उन्हें और क्या-क्या मिलता है। कहानी का शीर्षक है मम्मी का चश्मा। Original story Mummy's Glasses by Pratham Books. कहानी लिखी है Tanu Shree Singh, चित्रांकन Jemma Jose, हिंदी में अनुवाद Bishakha Chakraborty. कहानी का वाचन Asawari Doshi. मेरा चश्मा! ओह, ये तो मम्मी की आवाज़ है। लगता है उनका चश्मा फिर से खो गया। चिंता मत करो मम्मी, मैं और Mirchi आपका चश्मा ढूंढ ही निकालेंगे। हम्म, सोफे के नीचे हमें एक चाबी तो मिली, पर मम्मी का चश्मा नहीं। तार पर दो कबूतर तो है, पर चश्मा नहीं। रसोई में हमने तीन दराज खोले। इनमें मेरे जन्मदिन की बची हुई चार टॉफियां मिली, पर चश्मा नहीं। ई, देखो हमें क्या मिला। गत्ते के डिब्बे में एक कंबल में बिल्ली के पांच बच्चे, पर वहां भी चश्मा नहीं है। खिड़की के छज्जे पर छह पौधे पहले बाएं और फिर दाएं झूमते हुए दिखे, पर चश्मा नहीं, चश्मा नहीं। हमने कुर्सी के ऊपर, मेज के नीचे और अलमारी के सात खानों में भी ढूंढा, पर चश्मा कहीं नजर नहीं आया। खाने की मेज पर सामान के आठ थैले रखे हैं। हमें उनके अंदर पोहा, कई फल और चॉकलेट मिले, पर चश्मा नहीं। मम्मी की कोट में नौ जेबें हैं। हमें उनमें एक सिक्का, दो चाय की पुड़िया, तीन कलम, चार कार्ड, बालों की पांच पिन, छह चाबियां, सात बिल, आठ बटन, नौ अखरोट, पर चश्मा अभी भी गायब। ओहो मम्मी, क्या हुआ? आपका चश्मा आपके ही सर पर है। तुम दोनों ने मेरा चश्मा ढूंढ ही निकाला, ये तुम्हारा इनाम। तो मम्मी ने Mirchi और मेरे लिए दस बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बनाए। आय हाय, मेरा फोन! मम्मी चिल्लाई। ओहो, Nimu और Mirchi लड्डू खाते खाते रुक गए।
तो कैसी लगी ये चश्मा ढूंढने वाली प्यारी सी कहानी? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाँ, और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।